उत्तर प्रदेश के हर्दोई के शाहबाद में किसानों ने मंडी के अंदर प्रवेश नहीं दिये जाने को लेकर जाम लगा दिया किसानों ने आरोप लगाते हुए कहा कि उनके पास टोकन भी है लेकिन उन्हें मंडी में प्रवेश नहीं दिया जा रहा है तीन तीन दिन से किसान मंडी के गेट पर खड़े हैं अपनी ट्रैक्टर ट्रोलियां आड़ी तिर्ची खड़ी कर दी जिससे मंडी प्रिशासन में हड़कम्प मच गया सूचना पर पहुँचे उपजिला अधिकारी, शाहबाद, अतुल श्रिवास्तव और कोतवाल उमाशंकर सिंग ने किसानों को समझा बुजा कर जाम खुलवाया किसानों ने आरोप लगाते हुए कहा कि टोकन जारी होने के बाद भी उनको मंडी में प्रवेश नहीं दिया जा रहा और ना ही उनका धान तोला जा रहा है किसानों ने कहा कि 3-4 दिन से ये लोग मंडी गेट पर ही बैठे हुए हैं इतनी भीशन सर्दी के बावजूद भी उनका धान नहीं तोला जा रहा है और ना ही कोई मंडी प्रशासन अभी तक किसानों की सुध लेने के लिए मंडी गेट पर आया है आज सुबे से ही किसानों के ट्रेक्टर टॉली मंडी गेट पर जाम की सिधी पैदा कर रही है उसके बावजूद भी कोई मंडी करमचारी किसानों की सुध लेने के लिए नहीं आया लगबग 3-4 घंटे से जाम की सिधी पैदा हो चुकी है एक तरफ जहां दिल्ली में किसान धरने पर बैठे हुए है वही दूसरी तरफ मंडी प्रशासन किसानों का शोशन करने से बाज नहीं आ रहा है टोकन देने के बाद भी क्रेक इंद्रों पर विचोलिया और दलाल पूरी तरीके से हावी है और देश का अनदाता खून के आसु रोने को मजबूर हो रहा है जानकाली पजानमार आओ रुबान खड़े कुछ किसान घर से बगार टोकन लिए यहां मंडी में टोकन इसू होता और टाइम और दिया जाता 10-15 किसान जो है एक गाउं के बगायर टोकन लिए ला करके मंडी गेट पर खड़ा करें और जब अंदर जाने को कहें तो गेट कीपर पूचा कि मैं टोकन दिखाई आज का टोकन होगा तो आप जाएंग अंदर तो लोग माने नहीं और ट्रकों को ऐसा खड़ा कर दिये कि जो तक मंडी से बाहर निकलने वाला गाड़ी यह भी रुप दिया और बाहर चे आने वाला गाड़ी ओवी रुप दिया ऐसी दसा में जाव लोग आए बात किये कि अपना टोकन दिखाईए आप लोग गाड़ी अपना टोकन दिखाईए जाए तो लाइए तो इस लिप्रम में लोगों को बिलाया हूँ जिनका टोकन होगा उनका खड़ाओंगा उनका टोकन लेके जाए जिस जट को लगेगा ले आगे तो लाइए ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें थान्यवाद at JBT Banquets Enterprise